हे एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे हैं और आप सभी की तैयारी बहुत ही ज़ोरों शोरों से धमाकेदार तरीके से चल रही है, जिसमें कि आज हम एक नए चैप्टर का वन शॉट प्रिपेयर कर रहे हैं जिसका नाम है रियल नंबर्स। बहुत ही छोटा और इजी सा चैप्टर है एंड that to इसमें से भी जो फर्स्ट टॉपिक है यूक्लिड्स डिवीजन लेमा, वो इस ईयर नहीं आ रहा है। रीज़न आपको पता है, because it couldn't sustain Covid. Alright, तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग हम लोग इस चैप्टर को, जिसमें कि सबसे पहले हमको पढ़ने हैं प्राइम नंबर्स और कंपोजिट नंबर्स। कुछ natural numbers, whole numbers, rational numbers, ये सब आप ऑलरेडी प्रीवियस क्लासेस में पढ़ चुके हैं, ये भी पढ़ चुके हैं, बट स्टिल एक बार आपको याद दिलाया जा रहा है। ऑलराइट, सो प्राइम नंबर्स कौन से होते हैं? जो one and the number itself, आप जिसकी भी बात कर रहे हो उसके अलावा वो किसी और नंबर से डिवाइड नहीं हो सकते, उनको क्या कहा जाता है? Prime numbers. एंड सिंपली जो कन्वेंशन है वो क्या कहती है कि जो वन है, one is not a prime number. Prime number दो से शुरू होते हैं, टू से शुरू होते हैं। So the first prime number is two, then three, then five, seven, eleven, thirteen, seventeen, nineteen, this way. Alright, तो आप देख सकते हैं कि जितने भी नंबर्स हैं, ये जितने भी नंबर्स हैं, ये या तो सिर्फ वन से डिवाइड होते हैं या फिर खुद से। तो that's why these are called prime numbers. Now composite numbers क्या होते हैं? जो भी प्राइम नंबर्स नहीं हैं, जो भी प्राइम नंबर्स नहीं हैं वो क्या हैं? कंपोजिट नंबर्स हैं। ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं। थ्योरम नंबर वन, जो हमारे हिसाब से थ्योरम नंबर वन है अकॉर्डिंग टू our course, जो क्या कहती है, it is the fundamental theorem of arithmetic. It is the fundamental theorem of arithmetic जो कहती है कि आप किसी भी कंपोजिट नंबर को, किसी भी कंपोजिट नंबर को आप एक्सप्रेस कर सकते हो in terms of prime factors, in terms of prime factors. Prime factorization हमको आती है तो ये टॉपिक डेफिनेटली बहुत इजी होने वाला है, राइट right? तो यहाँ पे देखिए इन नंबर्स की आपको प्राइम फैक्टराइजेशन करके दिखाई हुई है। और प्राइम फैक्टराइजेशन जनरली आप कैसे करते हो? In the increasing order of the numbers, like पहले टू से करोगे, फिर थ्री से करोगे, फिर फाइव से करोगे, फिर सेवन से करोगे, this way. ऑलराइट, आगे चलते हैं, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस जो हमने देखने हैं।
So here the question says consider the number 6 raised to power n. So where n is a natural number, all right. So we need to check whether there is any value of n which belongs to natural numbers. This, this, this means natural number, this capital N, for which 6, 6 raised to power n is divisible by 7. तो हमको ऐसा बताना है कि क्या कोई भी 6 की पावर n, जो ये वैल्यू n है, से जो ये 6 रेज टू पावर n है, अब जो भी ये n है, क्या इसकी कोई ऐसी वैल्यू है कि जो 6 रेज टू पावर n है वो कम्प्लीटली डिवाइड हो जाए 7 से? तो हमको ये बात बतानी है। तो देखो सिंपली, सिंपली आप क्या कह सकते हैं, सो you know since जो 6 के फैक्टर्स होते हैं बेटा, 6 के प्राइम फैक्टर्स कौन से होते हैं, these are 2 into 3 लिख सकते हो आप, 2 इंटू 3 लिख सकते हो। यानी कि इसका क्या मतलब है कि आप 6 रेज टू पावर n को क्या लिख सकते हैं, 6 रेज टू पावर n को आप लिख सकते हैं 2 raise to power n into 3 raise to power n। आप जब भी फैक्टराइज करेंगे वो इसी तरीके से ही फैक्टराइज होगा। All right, so it is 2 raise to power n into 3 raise to power n। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि that the prime factorization of the given number this 6 raised to power n, और यहाँ पे कोई भी 7 फैक्टर नहीं है, so it means that 6 raised to power n is not divisible by 7. तो यहाँ पे आप कह सकते हैं that 6 raised to power n is not divisible by 7. It is not divisible by 7. All right, so we are done with this question. अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। So consider the number 12 raised to power n, where n is a natural number. Check whether there is any value of n belonging to the set of natural numbers for which 12 raised to power n ends with the digit 0. तो हमको ये फाइंड आउट करना है कि कुछ भी value 12 raised to power n की क्या कोई ऐसी वैल्यू है जो कि 0 से एंड हो। किससे एंड हो बेटा? 0 से एंड हो। तो देखो आप ये बात बोल सकते हो, लेट्स इरेज इट। आप सबसे पहले क्या बात बोल सकते हो, if 12 raised to power n ends with zero then it must be divisible by five, है ना? अगर किसी भी नंबर के एंड में ज़ीरो आता है तो वो नंबर हमेशा फाइव से डिविजिबल होगा। सो, चलिए लिखते हैं, ये सब बातें हमको लिखनी है। हमारे एग्जाम में भी अगर इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं तो हमको डेफिनेटली लिखना है। ऑलराइट, तो चलिए लिखते हैं। So if twelve raise to power n ends with zero, ends with zero, then it must be divisible by five. Then it must be divisible by five, divisible by five, right? अब देखो ये कब पॉसिबल है कि अगर 12 रेज टू पावर n 5 से डिवाइड हो रहा है, it means कि 5 उसका फैक्टर होना चाहिए, राइट? तो सबसे पहले हम क्या करते हैं बेटा, 12 के फैक्टर्स लिखते हैं। 12 के फैक्टर्स आप कैसे लिख सकते हो? It can be written as two into two into three. Make sure हम प्राइम फैक्टराइजेशन की बात कर रहे हैं, आप 4 इंटू थ्री इसको नहीं लिखेंगे, ठीक है? सो, आप इसको लिख सकते हैं two square into three, two square into three. तो देखिए जो 12 रेज टू पावर एन की जो फैक्टराइजेशन होगी वो कुछ इस फॉर्म में होगी, two square into three raise to power n, मतलब कि कुछ इस तरीके से two raise to power two n into three raise to power n. तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि यहाँ तो कहीं पर 5 नहीं आ रहा है। That prime factorization of 12 raised to power n does not contain the prime factor 5. चलिए लिखते हैं, that is prime factorization. PF means prime factorization of 12 raised to power n does not contain, does not contain the prime number 5. The prime number 5. तो हम लोग क्या कह सकते हैं that there is no such number, there is no such value, there is no such value of n, जिस ये n की बात हो रही थी ना, belonging to the natural numbers, belonging to the natural numbers for which 12 raised to power n, for which 12 raised to power n ends with 0, ends with 0. All right, ये सब कुछ हमको एक्चुअली में बच्चे लिख करके आना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। So here we are using the fundamental theorem of arithmetic to find HCF, यानी कि highest common factor, and LCM, that is least common multiple. तो चलिए देखते हैं इसको।
इधर हमने क्या किया हुआ है, आपके लिए इस क्वेश्चन का सोल्यूशन भी हमने लिखा हुआ है एकदम एक पर्टिकुलर वे में, ताकि आपको याद रहे। तो देखिए, अगर हमको we need to find the LCM and HCF of the following pairs of integers by applying the fundamental theorem of arithmetic, that is using prime factorization method. तो देखो, जो हमको नंबर्स गिवन हैं वो कौन से हैं बेटा, 26 एंड 91। तो यहाँ पे हमने क्या किया, इन दोनों नंबर्स की जब प्राइम फैक्टराइजेशन की, 26 को आप क्या लिख सकते हो, 2 इंटू थर्टीन, और 91 को क्या लिख सकते हो, 7 into thirteen, right. So this is the prime factorization of 26 and 91 respectively, correct. अब देखो, जो एलसीएम होता है, जो एलसीएम होता है वो क्या होता है, it is the product of each prime factor with highest powers. तो देखिए ईच प्राइम फैक्टर कौन कौन है बेटा, ईच प्राइम फैक्टर 2 है, 13 है और 7 है। तो आप इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे, so you will do 2 into thirteen into seven, that will come out to be 182। Alright, second अगर हम देखें that is HCF. तो एचसीएफ क्या होता है, it is the product of common factors there raise to the power of, uh, like lowest power, ठीक है, फैक्टर्स विद लोएस्ट पावर्स। तो देखो यहाँ पे जो कॉमन है वो 13 है और 13 की लोएस्ट पावर है 1, तो यानी कि इनका एचसीएफ आ जाता है 13 और एलसीएम आ जाता है कितना, 182। I hope this is clear to you. Alright, आगे चलते हैं। So for any positive integers a and b, this is a note which is given to you, this is a note, ठीक है। अगर आपको कोई भी दो पॉजिटिव इंटीजर्स पता है तो उनका HCF into LCM is equal to their product, ठीक है। तो देखो बिल्कुल ही नोट पे बेस्ड क्वेश्चन है। So we have given the HCF is equal to 9। HCF अपने को 9 पता है, एलसीएम अपने को निकालना है, एलसीएम अपने को निकालना है। और यहाँ पर जो दोनों नंबर्स हैं से ए और बी, ए की वैल्यू से है 306, ये पहला नंबर, और बी की जो वैल्यू है बी है 657, so 657। So what we know that LCM into HCF, LCM into HCF is equal to the numbers, ठीक है बच्चे। एलसीएम हमको निकालना है तो एलसीएम को रहने दिया as it is, HCF हमको गिवन है 9, ए इंटू बी जब हम करेंगे यानी कि 306 इंटू 657, तो यहाँ से बेटा LCM कितना निकल कर आ जाएगा? Three zero six into six fifty seven over nine. तो जब आप इस वैल्यू को सॉल्व करेंगे, this LCM will come out to be double two double three eight. So this is the LCM. Alright, so I hope अभी तक सब कुछ अच्छे से क्लियर है। चलिए आगे चलते हैं। रिविजिटिंग द इररेशनल नंबर्स, आपको पता है इररेशनल नंबर्स क्या होते हैं। Something which can be represented in the form of P by Q. और कंडीशन क्या होती है कि जो P और Q हैं, these should be, you can say, co-primes, और जो Q है it should not be equal to zero. Alright, यहाँ कुछ और बातें भी लिखी हैं इररेशनल नंबर्स के बारे में। Give it a quick review, जल्दी से रीड कर लीजिए, ठीक है। So the negative of an irrational number is an irrational number. The sum of rational number with an irrational number, यानी कि अगर आपने एक रैशनल नंबर को दूसरे इररेशनल नंबर के साथ ऐड किया तो जो आपका फाइनल रिजल्ट आएगा it will be an irrational number. So आगे, the product of a non-zero rational number with an irrational number is always a always an irrational number. Next है कि अगर आप दो इररेशनल नंबर्स को ऐड करते हैं तो ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि वो हमेशा इररेशनल होगा, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। सिमिलरली उनका प्रोडक्ट भी, ठीक है। अगर आप दो इररेशनल नंबर को मल्टीप्लाई या ऐड कर रहे हैं तो ये ज़रूरी नहीं है कि वो हमेशा ही इररेशनल आएगा। ऑलराइट, चलिए आगे चलते हैं। So, uh, here is the theorem 1.3 according to NCERT, which says let p be a prime number. तो अगर p एक प्राइम नंबर है, it says कि अगर p जो है it divides a square, that a square is divisible by p, तो इसका क्या मतलब है that a is also divisible by p. This is what this theorem says. तो हम अब इसके बेसिस पे root two, root three, root five, root seven इन सबको इररेशनल प्रूफ कर सकते हैं। देखते हैं कैसे, सबसे बेसिक एग्जाम्पल लेकर आपको प्रूफ करवा रहे हैं। तो जो हम इसको प्रूफ करते हैं, we prove it by the method of contradiction, कि हम पहले ही कॉन्ट्ररी की अजम्पशन ले लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसको। So let us assume, let us assume the contrary, the contrary. इसका क्या मतलब है? That root two is rational, that is root two is rational. आपने ये अज्यूम कर लिया, you assumed the contrary, उल्टा आपने अज्यूम कर लिया, ठीक है ना। अब हमने अगर कहा कि रूट टू जो है बेटा वो रैशनल है, तो it can be represented in the form of in the form of, बताइए, sorry give me a moment. So root two can be expressed as in the form of a by b. इधर जो a बाय बी है वो को प्राइम है, यहाँ पर a and b are co prime. Co prime numbers बेटा कौन से होते हैं? जिनका एच सी एफ यानी कि ए और बी का जो एच सी एफ है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वो वन है, यानी कि ए और बी का वन के अलावा कोई और फैक्टर नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इनका फैक्टर कौन है? वन है, ठीक है। And another thing that A and B are co prime, और आपने क्या अज्यूम करोगे that B is not equal to zero, B is not equal to zero. तो ये दो चीज़ें हमने मान ली। तो when you rearrange it, rearrange करके आप क्या कह सकते हैं? Rearranging, so you can say that root two b is equal to a, root two b is equal to a. Simply b को हम लोग लेफ्ट हैंड साइड पे ले गए, करेक्ट? तो हमने ये कर दिया। अब क्या करते हैं, let's square both the side, squaring both the sides, squaring both the sides, ठीक है। तो क्या आएगा बेटा, रूट टू बी का होल स्क्वायर, रूट टू का whole square will be two and b का whole square will be b square. So two b square is equal to a square लिख सकते हैं आप after squaring both the sides, right. तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं हमारी ये थ्योरम लगाने के बाद, if two b square is equal to a square, तो हम कह सकते हैं that a square is divisible by two, है ना, a square by two is b square, तो यानी कि a square is divisible by two, a square is divisible by two, all right. अब अगर ए स्क्वायर जो है it is divisible by two, then then it implies that a is also divisible by two, then it also implies a is also divisible by two, divisible by two, ये बात कह सकते हैं हम by using our theorem 1.3, correct. तो अब देखिए, now if a is, if a is divisible by two, तो आप क्या लिख सकते हो, आप a is equal to two c भी लिख सकते हो, where c is some integer, where c is some integer, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, अब आप क्या करेंगे कि जो ये a की वैल्यू है इसको ऊपर वाली इक्वेशन में पुट कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या होगा। So what we can say, we can say that two b square is equal to two c का होल स्क्वायर, तो यानी कि two b square is equal to four c square, जब आप इसको कट करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा बेटा, ये आ जाएगा b square is equal to two c square. आ गया b square is equal to two c square. इससे पहले क्या आया था, से हम अपनी इस इक्वेशन को two b square is equal to a square से this is our equation number one, this is our equation number one and this is our equation number two. तो देखिए यहाँ से हम क्या कह सकते हैं, if b square is equal to two c square, तो हम ये बात कह सकते हैं ना that b square is also divisible by two, b square is divisible by two, divisible by two. इसका क्या मतलब है, अगेन हम हमारी थ्योरम लगाएंगे, it means that b is also divisible by two, b is also divisible by two, correct. अब देखिए अब यहाँ पर क्या परेशानी हुई है, अगर हम हमारी दोनों equations by using one and two, हम क्या कह सकते हैं that A and B have some common factor which is two. So we can say that A and B have common factor two. पर हमने तो अज्यूम किया था कि जो ए और बी हैं वो को प्राइम नंबर्स हैं, राइट। सो ऐसा क्यों हुआ है बताइए, क्योंकि जो हमारी अजम्पशन थी वो गलत थी, तो ऐसा इसलिए हुआ। What we can write here, so this contradiction is arisen, आप लिखेंगे लास्ट में, so this contradiction has arisen why, because of our गलत assumption, because of, because of our incorrect assumption, our incorrect assumption. So finally what you can say that root 2 is irrational. Hence root 2 is irrational. That is it. That's how you prove it. All right. अब जितने भी ऐसे अगर आप ऐसे फर्दर क्वेश्चंस देखते हैं that show that 5 minus root three is irrational, तो यहाँ पर आप ऑलरेडी ये फैक्ट यूज कर सकते हैं that root three is an irrational number. Alright, तो चलिए इसको भी प्रूव करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। So we have 5 minus root three, इसको हमें इरेशनल प्रूव करना है। तो यहाँ पर मान लेते हैं that 5 minus root three, 5 minus root three जो है वो अगेन किसी P by Q या ए बाय बी फ्रैक्शन के इक्वल है where a and b are co prime, ठीक है, and b is not equal to zero, जो एजम्पशन हमने पिछली स्लाइड में ली थी। तो देखो आफ्टर रीअरेंजिंग आप क्या बोल सकते हैं, you can say that root three is equal to five minus a by b, कह सकते हैं ना। अब देखिए यहाँ पे हमको पता है, क्या बात पता है कि जो ए है, जो बी है और जो फाइव है, these all are non zero integers, these are non zero integers, these are non zero integers, ये बात अपने को पता है। तो जब आप five minus a upon b करोगे तो this value will always be rational. जो ये वैल्यू आएगी बेटा ये कैसी आएगी, let's use a different colour, ये वैल्यू हमेशा रैशनल आएगी, राइट right? और जो रूट थ्री है on the other hand, you already know कि बेटा ये कैसी है, दिस इज इरैशनल। ये कैसी है, दिस इज इरैशनल। तो ये तो एक, अ, लाइक, अ, कॉन्ट्रडिक्शन आ गई, irrational is equal to rational, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो ऐसा क्यों हुआ है बताइए, ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि हमने ऊपर ही एजम्पशन ले ली थी, जो कि हमने लिखी नहीं है बट लिख लेते हैं, that five minus root three is rational. ये थी हमारी एजम्पशन। ये क्या थी बेटा, हमारी एजम्पशन थी ये कि जो फाइव माइनस रूट थ्री है वो रैशनल नंबर है, it is a rational number. All right, तो ऐसा क्यों हो रहा है, लिख लेते हैं चलिए आगे कि ये जो है नॉन जीरो इंटीजर्स हैं but root three is irrational number, root three is irrational number. So हम यहाँ पे क्या कह सकते हैं बेटा कि जो ये हमारी इक्वेशन है, that equation one creates a contradiction, equation one creates a contradiction, right. तो इसके वजह से जो कॉन्ट्रडिक्शन हो रही है वो क्या है, बिकॉज वी अज्यूम्ड दैट, ऐसा क्यों हो रहा है, this contradiction arises, this contradiction arises by assuming that, by assuming that 5 minus root 3 is rational. सारी गड़बड़ यहीं से शुरू हो गई थी क्योंकि हमने गलत एजम्पशन ले ली थी। All right, because this is We said that this is rational. तो फाइनली बेटा हम क्या कह सकते हैं, that hence ऊपर लिख रहे हैं that five minus root three is irrational. ये कैसी है बेटा? इरेशनल है। So that is it. Alright, चलिए आगे चलते हैं। तो यहाँ पर आपको एक ये थ्योरम वाला पार्ट गिवन है, आप जल्दी से इसको रीड कर लीजिए। मैं आपको फटाफट से एग्जाम्पल्स की हेल्प से बताती हूँ। देखिए यहाँ पे बहुत सारे एग्जाम्पल्स लिखे हैं, तो हमको सिंपली बताना है कि अगर आपको कुछ p by q के फॉर्म में गिवन है, वेदर it's terminating और नॉन टर्मिनेटिंग, जब आप उसकी डेसिमल एक्सपेंशन करेंगे तो। तो देखिए जैसे इधर है 18 ओवर 3125, तो आप 3125 को 5 रेज टू पावर 5 लिख सकते हो, राइट। और फर्दर आपने क्या किया, 2 रेज टू पावर 5 से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया, तो आपके पास आया 13 into thirty two over ten raise to power five. तो मुद्दा ये होता है कि अगर आप किसी भी, अ, लाइक पी बाय क्यू वाले फॉर्म के रैशनल नंबर को कुछ इस तरीके से लिख पाओ कि जो क्यू है वो two raise to power m into five raise to power n के टर्म्स में आ जाए तो that it is terminating, और अगर ऐसा आप नहीं कर पाते then it is non terminating. That is it. Alright, so simply देखिए इधर भी two, two raise to power something into five raise to power something में आप लिख पा रहे हैं, तो दिस इज टर्मिनेटिंग। ठीक है, अगर हम थर्ड वाले को देखें तो इसको हम two raise to power something into five raise to power में नहीं लिख पा रहे हैं, that is why it is non terminating और you can say repeating. ठीक है, सिमिलरली देखिए इधर two in two into five, two raise to power something into five raise to power something, that's why it's terminating. तो आप ऐसे करके ये सब कुछ सॉल्व कर सकते हैं। बहुत ही easy part, I hope you get it. ठीक है, पीछे आपको सारी थ्योरम्स भी गिवन हैं, सारे एग्जाम्पल्स भी गिवन हैं। ठीक है, तो we are done with this session जो कि है रैशनल नंबर वाइंड अप हो चुका है। आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए अच्छे से और हम लोग मिलते हैं हमारे नेक्स्ट सेशंस में। Bye bye.